हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम Nifty, Bank Nifty का एनालिसिस डिस्कस करेंगे for the coming one और टू ट्रेडिंग सेशंस, क्योंकि जैसा मैंने अपने वीकली वीडियो में बोला था कि मंडे का हाई एंड लो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और मंडे का आज लो मार्केट ने ब्रेक किया है और एक अच्छा ब्रेकडाउन दिया है। I mean major fall TCS के कारण आई है, पर you know क्या ये डाउन मूव कंटिन्यू करेगा या फिर मार्केट ऊपर बढ़ेगा, तो उसके ऊपर हमारा डिस्कशन होगा। आ, सबसे इम्पोर्टेंट है कि कल हमारे पास एक इम्पोर्टेंट you know astro event भी है, which is सन अपना साइन चेंज कर रहा है और कल हमारा वर्नल इक्विनॉक्स भी है। तो उसको लगाने के लिए हम इधर जाते हैं, हम यूएलई में जाते हैं और इसमें हम सन के Ingress को लगाने की कोशिश करते हैं। तो सन अभी मूव कर रहा है एरीज में, तो ये हमारा वर्नल इक्विनॉक्स आ गया which is on twentieth. तो ये हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट होता है। लास्ट टाइम देखिए वर्नल इक्विनॉक्स मतलब ये सन का Ingress हुआ था, नेक्स्ट दिन एक बहुत ही अच्छी फॉल देखने को मिली थी। यहाँ पे एक बॉटम बन के मार्केट ऊपर भी गया था और यहाँ पे एक यहाँ से आपको दो दिन अच्छी फॉल भी मिली थी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट इवेंट आ रहा है। नेक्स्ट चीज जो आ रही है, जिसे हम आ, ये इसके लो के ऊपर हम क्लो, क्लोज हो चुके हैं मंडे के, और मंडे क्यों इम्पोर्टेंट था वो मैंने आपको बता ही दिया था, क्योंकि मरकरी सन का मिनिमम डिस्टेंस था, नेपट्यून अर्थ का मैक्सिमम डिस्टेंस था। तो जब तक Nifty twenty one nine one six के ऊपर नहीं आ जाती है तो तब तक ट्रेंड थोड़ा नीचे की साइड ही रहेगा। उसका एक और रीज़न है कि अगर हम Nifty के चार्ट पे देखें फिफ्टी डे मूविंग एवरेज है। लास्ट टाइम इसने ब्रेक किया था लगभग इधर ऑन नाइनटीन ऑफ अक्टूबर, और उसके बाद मार्केट ने तीन चार दिन बहुत ही अच्छी आपको फॉल दिया था एक्सपायरी के लास्ट वीक में। अभी ये फर्स्ट टाइम इसने ये ब्रेक किया है। तो कल हमें देखना है कि अगर मार्केट रिकवर करने की कोशिश करता है तो नाइन ट्वेंटी के ऊपर हमें क्लोज चाहिए, ट्वेंटी वन नाइन ट्वेंटी के ऊपर क्लोज चाहिए, वरना this down move can continue. And basically जब भी हमने देखा अगर फिफ्टी डे कोई भी स्टॉक तोड़ता है तो वो हंड्रेड डे की तरफ जाता है, हंड्रेड डे तोड़ता है तो टू हंड्रेड डे की तरफ जाता है। जैसे यहाँ पे, और it's not like that it is true every time, जैसे यहाँ पे हंड्रेड डे तोड़ा तो टू हंड्रेड डे के पास नहीं आया था, पर यहाँ पे देखिए इसने फिफ्टी डे को तोड़ा और यहाँ से ये एक, अब, अब ये फॉल बनती है twenty one two double one six eight तक। अब अगर हम अपना म्यूजिकल फोरकास्ट भी देखें तो ये देखिए twenty one eight one seven, eight thirty six हमारा सपोर्ट जोन है। मार्केट आज ट्वेंटी वन एट, Nifty आज twenty one eight one seven के नीचे भी क्लोज हुआ है। तो ये भी हमें बड़ा बड़ा बता रहा है कि अगर मार्केट वापस एट थर्टी सिक्स के ऊपर क्लोज नहीं हुआ तो ये twenty one two hundred and five तक जा सकता है। अभी तक ट्रेंड मार्केट में क्या बना हुआ था, कोई भी डिप आए बाय करो बाय करो बाय करो, you know. सो ये हमारा मार्केट में ट्रेंड था, पर जैसे जैसे market short term moving averages के नीचे जाने लग जाता है, तो जैसे 20 डे के नीचे गया, दो दिन तीन दिन सस्टेन किया, इनसाइड बार्स बनाई, आज इसने इस रेंज को भी तोड़ा। ये एक रेंज जो बनी हुई थी और इसने ये जो बड़ा थर्टीन को हमारा जो बड़ा फॉल आया था उसका वैल्यू 21,905, ये तीन चार दिन का लो मार्केट ने तोड़ा है, Nifty ने तोड़ा है। So this is not an easy thing to do, पर ये हो गया है। तो अब हमें ये ध्यान में रखना है कि any rise near 21,905 to 920 के बीच में अगर आता है, अगर मार्केट वो राइज देता है और वहां पे क्लोज नहीं हो पाता है, तो ये the journey has begun on down side towards 21,168। अब आ, एक और चीज जो कल हो रही है वो है हमारी गैन की साइकिल, गैन की वन ईयर साइकिल। अगर आप 2023 में जाके देखें, ट्वेंटियथ एग्जैक्टली आपका बॉटम बना था ट्वेंटियथ मार्च को, Nifty ने एक बहुत ही अच्छा बॉटम बनाया था and this was the bottom. उसके बाद से जो आपके रिप रॉरिंग बुल मार्केट जो हमारा चालू हुआ था वो यहाँ से चालू हुआ है, जो वहाँ से उस लो से from the low which we made sixteen eight twenty eight, वहाँ से Nifty almost twenty two twenty two thousand five twenty six तक आ चुका है। और जो हैवी वेट स्टॉक्स है वो भी थोड़े प्रेशर के अंदर आ रहे हैं। अब हम Bank Nifty की तरफ भी जाके देखते हैं कि Bank Nifty क्या बता रहा है, क्योंकि कल पीएसयू है, सन का Ingress है, तो पीएसयू स्टॉक्स पे आप जरूर नजर रखिए। PSU stocks, REC, PFCs and all that आपको ध्यान में रखना है। उसके अलावा जो आपको ध्यान में रखना है वो है पीएसयू बैंक्स भी, इन सब पे आपको एक अच्छे मूवमेंट देख, मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। अब Nifty में आ, जो Bank Nifty उसमें हम देख रहे हैं कि फॉल कंटिन्यू हो रही थी और प्राइस ये आज इनसाइड बार बना है विद डोजी। वापस जो मंडे का हाई है, जो Bank Nifty का है 46,739, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं गैन के साइकिल्स को देखूँ तो Bank Nifty ने लो बनाया था सिक्सटीन्थ को, सिक्सटीन्थ मार्च को, और हम सिक्सटीन मार्च के लो के नीचे भी ट्रेड कर रहे हैं, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन का हॉलीडे तो एटीन लेंगे, तो ये हमारे एक बड़ी सी कैंडल भी बन गई है। अब एटीन का जो लो है 46,022, इसके नीचे ही आपको एक अच्छी you know मंदी देखने को मिल सकती है। आ, कल हमारा वीकली एक्सपायरी भी है Nifty का, और अगर हमें तेजी करनी है तो 46,739 के ऊपर ही करनी है, 46,740 अगर स्विंग ट्रेड लेना है, इंट्राडे के लिए लेवल्स तो मैं आपको वैसे भी शेयर कर दूंगा। पर दो इंपॉर्टेंट साइकिल्स मीट हो रही है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज हो रही है वो है ये, which is your time cycle, Gann angles, which plays a very very vital role. अब आप देखिए मार्केट कितना अच्छा three point three cross four angles पे सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे लिया, यहाँ पे लिया, यहाँ पे लिया, आज इसने सपोर्ट के नीचे भी क्लोज हो गया है। अब क्या कर सकता है, देर आर टू वेज कि या तो एक राउंड वापस इस सपोर्ट को टच करने को आएगा, ये सपोर्ट आ रहा है आपका 22,035 के आसपास and it is rising every day.
22,000। तो जैसे मैंने बताया 21,920, 930 ये एक इंपॉर्टेंट जोन है। अगर उसके ऊपर मार्केट ने क्लोज किया तो हो सकता है शॉर्ट कवरिंग रैली 22,000, 2250 तक आ सके, वहां से हम वापस फॉल दिखे, या फिर ये फॉल कंटिन्यू होगी, कंटिन्यू होगी and the next major support आ रहा है हमारा 20,382 पे। ये बहुत बड़ा एंगल बन गया, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी साइकिल बन रही है, तो 20,382 तक भी मार्केट आ सकती है जब तक इस लाइन के ऊपर क्लोज नहीं के, जो which is rising every day. पर बड़ा बड़ा आप अभी समझे 22,000 के ऊपर हमारा क्लोज होना जरूरी है Nifty के लिए। Bank Nifty में अगर हम चलें तो वापस ये सपोर्ट के ऊपर ही लैग कर रहा है, और अगर इस सपोर्ट को इसने होल्ड किया तो अपसाइड में इसका जो टारगेट आ रहा है विच इज अराउंड 50,000, और डाउन साइड में ये सपोर्ट आ रहा है अराउंड 43,836 के आसपास, करेक्ट। तो ये आपका बड़ा व्यू बन सकता है मार्केट के लिए for the next few trading sessions. फिर Nifty भी एग्जैक्टली रेप्लिकेटिंग कर रहा है कि एग्जैक्टली वन क्रॉस टू एंगल पे आ रहा है। और अगर Bank Nifty का अगर हम ये देखें तो ये 100 डे पे ही सपोर्ट लिया था कल, और 50 डे के नीचे आज सेकंड डे क्लोज दिया है इसने, तो बड़ा बड़ा सपोर्ट इसका यहीं पे आता है 46,036 पे, और ऊपर में ये 47,000 तोड़ना पड़ेगा। इन बिटवीन ये एक साइडवेज चॉपी जोन में जो अभी चल रहा है वैसे चलेगा। अब देखिए आप you know कल दो दिन ट्रेडिंग है, उसके बाद मंडे को छुट्टी है और नेक्स्ट वीक फ्राइडे को भी छुट्टी है, तो कुल मिला के हमारे पास सिर्फ 5 ट्रेडिंग डे बचे हैं, क्योंकि इस बार हमें क्वार्टर क्लोजिंग भी है, एक्सपायरी क्लोज भी है and you know monthly close भी है, तो बहुत सारी क्लोजिंग है। तो वीक मंथली चार्ट्स हमें एक इंपॉर्टेंट इंडिकेशन देगा। ग्रेव्स डोजी बना रहा है, uh, इस मंथ का ओपन है 46,218, तो इस लेवल पे हमें ध्यान में रखना है, मार्केट उसी लेवल के आसपास चल रहा है। और अगर मैं Nifty के साइड चलूँ तो Nifty ने भी ओपन है 22,048, तो 22,051 के आसपास क्लोज होना ज़रूरी है मार्केट को, तो वो डोजी बनेगा। और अगर नहीं हुआ तो लास्ट मंथ का जो लो है वो है हमारा 21,530, ये नेक्स्ट आपका मेजर सपोर्ट है अगर कल भी Nifty 21,800 को तोड़ देता है तो बड़ा बड़ा। अब मैं आपको एक्सपायरी रेंज हमारी क्या हो सकती है उसके ऊपर बता देते हैं। कल हमारी एक्सपायरी है, उसका मैं आपको रेंज, हाँ ये रहा। आ, तो कल आज का Bank Nifty का क्या हुआ है उसके ऊपर हम बता देते हैं आप। तो आ, Bank Nifty Bank Nifty ने आज क्लोज दिया था 46,384 पे, इंडिया विक्स है हमारा 40, तो हमारा 46,700 upper end of the range हो सकता है एंड लोअर एंड हमारा 46,041 के आसपास हो सकता है based on the current VIX. तो आ, ये आपके लेवल्स हो जाएंगे, और लेवल्स इंट्राडे के लेवल्स क्या हो सकते हैं कल के लिए वो मैं बता देता हूँ आपको।
<clears throat> सो Nifty के लिए if it starts trading below आज का जो लो है which is twenty one seven seven nine seven ninety, तो आप seven fifty seven, six eighty three and six zero eight की तरफ देख सकते हैं। And on upside above twenty one eight thirty two we can see a quick rise towards nine zero six and nine eighty one. आप इसी तरह से Bank Nifty की तरफ चल सकते हैं। Bank Nifty ने एक अच्छी डोजी कैंडल बनाई है, तो बेसिकली 46,451 के ऊपर 46,665, 46,880 and 47,094, and on down side below 46,236 and 46,022, 45,864 and 45,729, ये लेवल्स हम देख सकते हैं। तो लेट्स सी कैसा Sun Ingress प्लस Gann के साइकिल का कॉम्बिनेशन वापस ब्रेकडाउन में हम और it will add more fuel to the fire, या फिर हम एक छोटा सा रिवर्सल देख सकते हैं। तो let's go and watch it. Levels have clearly mentioned. Stay disciplined. Thank you.